बीजेपी इतनी कमजोर हो गई है कि वो आपसे आ रही है टिकट मांगने।
बीज बीजेपी के के वोट देत ह?
कंफर्म्ड ऑन रिकॉर्ड बोल रहे हैं। नहीं दी कोई।
नहीं, बीजेपी के के वोट देत ह? आप बताइए। पत्रकार दुखी है, व्यापारी दुखी है, छात्र दुखी है, युवा दुखी है, किसान परेशान है, व्यापारी परेशान है। कोई एक आदमी बता दीजिए जो इनसे खुश हो। एक आदमी। किसान इनके ललका साण से किसान रोवता, ललका साण से वो हालत बा।
हम्म।
अरकल मटर, गेहूं, आलू, गोभी, पालक सब चर जा रहे हैं।
हम्म।
पांच साल में कोई योजना इन्होंने ठोस योजना नहीं बना पाई। अब चलिए सड़क पर आम आदमी इनके ललका साण से लड़के सत्तर परसेंट आ जा रहा है ट्रामा सेंटर में, वो दुखी है। महंगाई, भारतीय जनता पार्टी से पूछिए महंगाई तो कहते हैं कि विदेश से महंगाई आ रही है।
हम्म।
ये विदेश से नहीं आ रही है। महंगाई से पूरे देश में सुरसा डाइन की तरह मुंह बा करके आम लोगों को चूस रही है महंगाई। बेरोजगारी, पचहत्तर साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी अगर किसी सरकार में पैदा हुई तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में। सबसे ज्यादा अगर पिछड़ों का हिस्सा, दलितों का हिस्सा किसी ने लूटा तो योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में, अड़सठ हजार पांच सौ शिक्षक भर्ती में, बहत्तर हजार दो सौ चौंतीस शिक्षक भर्ती में इन्होंने हिस्सा लूटा, जिसको प्रमाण कर दिया, प्रमाणित कर दिया।
हाँ।
हमारे सूबे के मुख्यमंत्री पहले कहते थे जब बच्चे अपनी आवाज मांगे कि हमारा हिस्सा लूटा गया है, तो ये कहते थे कि नहीं, बड़ी पारदर्शिता से हम लोगों ने भर्ती किया।
हम्म।
लेकिन मुझे खुशी उस दिन हुई, इन्होंने अपनी गलती स्वीकार कर लिया जब अपने आईडी से इन्होंने ट्वीट किया कि आरक्षित वर्ग की जो सीटें हम नहीं भर पाए थे उसको हम भरेंगे, और छह हजार ऐलान किया, और जबकि तेईस हजार लूटा है, तेईस हजार पद, लेकिन छह हजार बात किया, लेकिन तब तक दुर्भाग्य है कि आचार संहिता आ गई।
हम्म। ये तो आप कह रहे हैं कि वोट केहू ना दी और बहुत मुद्दे गिना रहे हैं, लेकिन वो तो कह रहे हैं कि आपको अब लग रहा है कि हवा चल पड़ी है बीजेपी की तरफ। अब आप सोच रहे हैं, देखिए सर, आप ही, आप ही थे ना, गठबंधन किया ना आपने ओवैसी जी से, फिर वो तोड़ के चल दिए, अखिलेश बाबू की हवा दिखी, अभी कह रहे हैं कि उनको भी आप सीरियल धोखेबाज बनते चले जा रहे हैं, ये उनका आरोप है, ये आरोप है बीजेपी का कि आप अब उनसे मिल रहे हैं तो।
क्या किसका? देखिए, दुनिया में, दुनिया में झूठ बोले वाला अगर कोई नेता मिलेगा तो भारतीय जनता पार्टी में, दुनिया में धोखा देने वाला अगर कोई नेता मिलेगा तो भारतीय जनता पार्टी में, दुनिया में पिछड़े दलित का हिस्सा लूटने वाला अगर कोई मिलेगा तो भारतीय जनता पार्टी में।
हाँ। हाँ। हम्म। तो आपने ओवैसी जी के साथ क्या किया फिर?
हमने क्या किया?
रिश्ता बनाया फिर तोड़ लिया,
नहीं, आप नहीं, देखिए, मैं आज भी कह, मैं आज भी कह रहा हूं कि सौ सीट के बजाय सौ सीट लड़के एको सीट मत जीतिए, और दस सीट लड़के अगर दसों जीत जाइए तो ये तो बेहतर है।
धोखा ही कहलाता है। हाँ। हाँ।
अब सबकी जिद है कि सौ, तो सौ जिद कैसे पूरा होगी? माननीय अखिलेश यादव जी अगर सौ सौ सीट बारह लोगों को दे देंगे तो बारह सौ हो जाती है, वो कहाँ जाएंगे? चार सौ तीन सीट है। तो उनका कहना था कि सब लोग जो जिस तरह का है, चार सीट, दस सीट, पंद्रह सीट, बीस सीट, पच्चीस सीट लड़े।
बीजेपी की हवा तो नहीं दिख रही है ना आपको?
बीजेपी उत्तर प्रदेश में पचास सीट जीत जाए यही बहुत है।
पचास सीट, पचास में सिमट जाएगा।
पचास पचास हम गिना दें सीटियां, बस
हाँ, समाजवादी पार्टी तो तीन सीट छोड़ रही है उनके लिए, आप पचास छोड़ रहे हैं।
नहीं हम बता रहे हैं पचास, इस नाते बता रहा हूं ना।
हाँ,
बलिया में इनकर खाता न खोली, बलिया, मऊ में खाता न खोली, आजमगढ़ में खाता न खोली, अंबेडकर नगर खाता न खोली, गाजीपुर में खाता न खोली, बनारस में चले छह सीट जीत रहा हूं आज के तारीख में।
हम्म, अपने दर्शकों को जरा समझा देते हैं कि पूर्वांचल में ये इतना क्यों ललकारते हैं। दरअसल सौ सीटें हैं जिस पर राजभर समुदाय का असर माना जाता है। वैसे तो तीन से चार फीसदी राजभर वोट है, लेकिन ऐसे सौ सीटें हैं जहां पर दस प्रतिशत से लेकर बीस प्रतिशत तक, अयोध्या से लेकर अंबेडकर नगर से लेकर बलिया, बहुत जगह ऐसे बस्ती जहां पर इन तमाम सीटों पर अच्छा खासा प्रभाव माना जाता है। इसीलिए ये चाह रहे हैं जौनपुर, वाराणसी, इन तमाम सीटों पर, इसीलिए इनको लग रहा है कि अखिलेश यादव के साथ गठबंधन करके ये तो बीजेपी को पूर्वांचल में साफ ही कर देंगे। लेकिन वो भी तो बैठे नहीं है ना राजभर वोट बैंक को, वो भी अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं। एक सेकंड, चाहे वो बीएसपी हो, भीम राजभर को बीएसपी ने प्रदेश अध्यक्ष बना दिया, वहां अनिल राजभर हैं और भी राज्यसभा सांसद, लोकसभा सांसद, सब आप ही के पीछे क्यों आएंगे? ऐसे भरोसा कैसे आपको?
ये लोडर लोग हैं, जिनका जिनका आप नाम लिए हैं, ये लोडर लोग हैं, मालिक के मर्जी।
लोडर क्या होता है?
लोडर अंग्रेजी शब्द है, मालिक के कंपनी में जो काम करता है उसको हम लोडर कहते हैं, ठीक है।
हाँ, अच्छा,
इनकी औकात नहीं है कि वहां अपने हक की बात करें, जिनका जिनका आपने नाम लिया, ये सब दगे हुए कारतूस हैं, ये उपयोग में नहीं है। ये कहीं भी मुकेश राजभर का इनकाउंटर फर्जी होगा तो जबान इन लोगों की नहीं खुलेगी। कहीं भी पिछड़े दलित के साथ अन्याय होगा तो जबान नहीं खुलेगी। ये अपने हक के लिए कि हम अगर उत्तर प्रदेश में चार परसेंट हैं तो सत्रह सौ थाने में हमारी हिस्सेदारी चार परसेंट हो, आठ सौ छब्बीस ब्लॉक हैं तो उसमें हमारी हिस्सेदारी कैसे सुनिश्चित हो, प्रदेश में शिक्षा कैसे बेहतर हो, जो गरीब कमजोर पिछड़े दलित वंचित नहीं पढ़ पा रहे हैं, एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा कैसे लागू हो, इस पे नहीं बोलेंगे।
हम्म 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 हम्म
प्रदेश में आज तक किसी जाति की एक्यूरेट गिनती नहीं है, ये नहीं बोल सकते कि प्रदेश में जातिवार जनगणना हो, इससे ये लोग भागते हैं कि नहीं जातिवार जनगणना से भागते हैं। आज मुझे आश्चर्य हुआ कि अभी अभी हमारे बड़े भाई गए हैं यहां से उठ के, इन्होंने कहा कि विदेश से महंगाई, विदेशों की वजह से महंगाई है।
हम्म
आपने तीन दिन पहले बिजली का दाम आधा कैसे कर दिया? पांच साल तो लूटा देश प्रदेश को, चौबीस करोड़ जनता को लूटा, और आधा करके वोट लेने का टाइम आ गया तो बिजली का दाम आधा कर दिया।
हम्म
कहां से? विदेश से आपको फोन आया था कि कम कर दो।
ठीक है, इन मुद्दों पर भी बात करेंगे, लेकिन अनिल राजभर कह रहे हैं, आप उनको कह रहे हैं कि वो फूके हुए कारतूस हैं, मंत्री हैं सरकार में, वो कह रहे हैं कि आप मुख्तार अंसारी के राजनीतिक शूटर हैं, इसीलिए पूर्वांचल में इतना दम भर रहे हैं।
तो देखिए, अगर उसको वो कह रहे हैं तो उनको चाहिए कि ओम प्रकाश को गिरफ्तार कर लें, उनकी सरकार है, हिम्मत है तो गिरफ्तार कर लें, मर्द हैं, असल अपने माँ बाप के पैदा हैं, गिरफ्तार करा लें, है औकात उनकी, जमानत बचा में ये सब।
हाँ,
ये सब अपनी जमानत बचावे, इन्होंने के के वोट दी।
बार बार यही कहना कि के वोट दी, काशी से लेकर मथुरा आप देख ही रहे हैं, माहौल बन चुका है।
किसान डंडा लेके खेत में खड़ा है, इंतजार कर रहा है। व्यापारी परेशान है, वो भी अपना हथियार ठीक करके रखा हुआ है। जो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, अड़सठ हजार पांच सौ शिक्षक भर्ती, बहत्तर हजार दो सौ चौंतीस शिक्षक भर्ती में जो हिस्सा इन लोगों ने लूटा है, ये पिछड़े समाज के नेता जो भारतीय जनता पार्टी में हैं, दलित समाज के नेता, ये गांधी जी के तीन बंदर बने हुए हैं।
हम्म। हम्म।
जब वो लोग आते हैं अपना हिस्सा मांगने तो यही सरकार लाठी से पिटवाती है।
क्या है उनके प्रदेश अध्यक्ष से लेकर उनके उप मुख्यमंत्री सब तो हैं पिछड़ी जाति का, फिर आप ही दम भरते हैं।
औकात देखिए उनकी।
अरे प्रदेश अध्यक्ष हैं साहब।
नहीं नहीं, प्रदेश अध्यक्ष की औकात मैं बता दूं, प्रदेश अध्यक्ष की औकात जब मीटिंग होती है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग सोफा पर बैठेंगे और प्रदेश अध्यक्ष को फाइबर की कुर्सी पर बैठाएंगे।
हाँ। हम्म।
डिप्टी सीएम, इनकी यही औकात है भाजपा में कि सारे लोग सोफा पर बैठेंगे और इनको जो है बैठा देंगे स्टूल पर।
आप उस बैठक में क्या कर रहे थे जो देख लिए ये सब?
आप ही लोग तो दिखाते हैं कि देखो ये बैठे हैं, <laughs> आप ही लोग अपने चैनल पे दिखाए हैं।
फाइबर की कुर्सी पर। और आप कह रहे हैं कि सोफे पे बा, बाकी नेता बैठते हैं, इनको फाइबर की कुर्सी पर, इनको Keshav Prasad Maurya को।
नहीं नहीं, इनको तो स्टूल मिला था, केशव मौर्य का स्टूल मिला था। हम तो आश्चर्य हुए कि आप यहाँ तो कुर्सी पर कैसे बैठ गए, इनको तो स्टूल पर बैठाना चाहिए था। लेकिन आपके यहाँ सम्मान सबको बराबर मिलता है।
ये कैसी बात कर रहे हैं आप? नहीं नहीं, सम्मान तो सब किसी, हर किसी को बराबर मिलता है। वो अच्छा खासा रुतबा रखते हैं अपनी पार्टी में, यूपी में।
नहीं नहीं, कोई रुतबा नहीं।
हाँ?
छत्तीस का आंकड़ा है योगी जी से। मैं अट्ठारह महीने में देखा, बड़े लंबे समय के बाद
हाँ। अच्छा, जब साथ साथ थे, अब घर का भेदी लंका ढाएगा, बताइए क्या देखे थे?
जब मैंने देखा कि ये एक अपने कमरे में योगी को गरियाते थे, योगी अपने कमरे में इनको गरियाते थे।
और आप दोनों की सुनते थे जा जाके?
हाँ, दोनों को भाई, अब ये डिप्टी सीएम वो मुख्यमंत्री, दोनों क्या जाते थे, सुनते थे। और आपने देखा कि इनकी पंचायत हुई पहली बार बड़े लंबे समय के बाद मुख्यमंत्री इनके यहाँ आए और वो भी संघ के दबाव में आए थे, और वो उधर गए, फिर ये शुरू हो गए। <laughs>
अच्छा, ये बताइए कि मामला क्यों टूटा था? बीजेपी के साथ आपको ठीक सेटिंग हो गई थी, फिर क्या गड़बड़ हुआ? किसकी वजह से हुआ? दिल्ली से हुआ कि यूपी से हुआ? कहां पर गड़बड़ा गया मामला?
देखिए, दिल्ली या यूपी दोनों एक है। भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है।
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी ने जो हमसे वादा किया था कि सरकार बनने के बाद हम जातिवार जनगणना कराएंगे, हाँ। हमारी शर्त थी कि जातिवार जनगणना, घरेलू बिजली का बिल माफ करना, हाँ।
हाँ।
गरीबों का इलाज फ्री में करना, एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा लागू करना, सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट जो रद्दी की टोकरी में पड़ी है उसको लागू करना, प्रदेश में अमन चैन भाईचारा पैदा करना, जो गरीब कमजोर लोग हैं जिनके पास चालीस हजार पैंतीस हजार रुपया आवास के लिए देने के लिए नहीं है, उनको कैसे आवास उपलब्ध हो, इस पे विचार करना।
हाँ।
एक भी काम इन्होंने नहीं किया, एक भी सिंगल काम नहीं किया। और तो और तो और हमारे अमित शाह जी ने कहा कि इसको लागू कर देंगे हम तो यादव और पटेल नाराज हो जाएगा। हमके बयालीस परसेंट लोग जब नाराज हो जाएंगे तब आप क्या करेंगे?
तो कहें कि देखिए हम इसको नहीं लागू करेंगे। फिर कहा क्यों आपने? कहा चुनाव में तो जुमला बोला जाता है, जैसे पंद्रह लाख पर जुमला बोले थे ना आप ही लोगों के चैनल पे, अमित शाह जी ने आके कहा कि मैं तो पंद्रह लाख जुमला बोला था वोट लेने के लिए, तो ये जुमला हमको भी बोले।
हम्म।
जब हमारे समझ में आ गया कि इन्होंने कह दिया कि हम नहीं लागू करेंगे तो इस्तीफा देकर के मैं चला आया।
हम्म। अच्छा, आपको बीजेपी के आईटी सेल से डर लगता है? सुना आप कह रहे हैं कि जो वर्चुअल रैली होगी तो हम लोग पीछे रह जाएंगे।
नहीं नहीं, डर हमको किसी से नहीं है। हम एक आदमी से डरते हैं, ऊपर वाले से, नीचे किसी से नहीं डरते हैं।
नहीं
नहीं, नीचे किसी से नहीं डरते।
तो कैसे कीजिएगा रैली, कैसे कीजिएगा, कैसे आप आप तो बोल रहे हैं जब से चुनाव आयोग ने कैंपेन पर रोक लगाई है पंद्रह तक, रैली पर और ये सब पर, तो वो कह रहे हैं कि आप नाराज हैं।
देखिए हम नहीं, मैं नाराज नहीं हूं।
क्या चाहते हैं?
मैं चुनाव आयोग से आपके माध्यम से मांग करना चाहता हूं, मांग करता हूं कि जो अनरिकॉग्नाइज पार्टियां हैं उनके यहां रजिस्ट्रेशन कराई है ना, उस पर ख्याल किया उन्होंने।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी तो देश बेच के रुपया इकट्ठा कर लिया, देश बेच के रुपया इकट्ठा कर लिया, लगा देंगे एलईडी, वो तो दिखाएंगे, लेकिन दुर्भाग्य कि एलईडी कोई देखेगा नहीं, मैं जानता हूं। लेकिन कहां से एलईडी ले आएगी छोटी छोटी जो पार्टियां चुनाव मैदान में हैं,
तो क्या करे चुनाव आयोग?
वो तैयारी सब अपना कर लिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम तो जो जहां तक जो हमारा मोर्चा में प्रेमचंद प्रजापति जी की पार्टी, बाबू रामपाल की पार्टी, रामसागर बिंद की पार्टी, अनिल चौहान की, केशवदेव मौर्य की हो, चाहे संजय चौहान की हो, चाहे कृष्णा पटेल की पार्टी हो, हम सब लोग एकदम ग्रास रूट पे जाकर के संगठन बना करके छोटी छोटी सभा, बड़ी बड़ी सभा, रैली करके हम लोगों ने पूरे अपने हम कर चुके,
नुक्कड़ सभा पर भी प्रतिबंध है, सिर्फ पांच लोग डोर टू डोर कैंपेनिंग। अच्छा हो गया आपका प्रचार हो चुका।
ये हम कर चुके हैं, हम सब कर चुके हैं। हमारे मतदाता, हमारे समर्थक सिर्फ तारीख इंतजार कर रहे थे कि तारीख आ जाए, हम बूथ पे जाकर के इस सरकार को जो हमारी बात नहीं सुनती है, थाने पर जाने पर किस जाति के हो, अगर वो कह दिया कि भर है, अहीर है, कुनबी है, कोईरी है, तो चर्च से जो है उसको गाली मिलती है, ये कह के कोई भगा दिया जाता है।
कास्ट कार्ड ही खेलते हैं आप, मतलब आपको आपको ये समझ में आता है कि आप सिर्फ जातिवाद राजनीति के एक प्रतिनिधित्व करते हुए एक व्यक्ति बन चुके हैं यूपी के पॉलिटिक्स में।
जाति हमने बनाई है, जाति हमने बनाई, जाति किसने बनाई?
लेकिन जातिवाद राजनीति और उस राजनीति के आधार पर हाथ मरोड़ना, ऐंठना, क्या ऐसा करो नहीं तो हम तुम्हारे गठबंधन को छोड़ देंगे, वो करो नहीं तो गठबंधन छोड़ देंगे।
तीन सौ नहीं, तीन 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 सौ पचास उत्तर प्रदेश में तीन सौ पचास तहसीलें हैं, ठप्पा मार के प्रमाण पत्र देती हैं कि तुम ब्राह्मण हो, ठाकुर हो, अहीर हो, कुर्मी हो, बिंद हो, केवट हो, मल्लाह हो, धोबी दरकार पासी खटी खेला कुजड़ा हो, जुल्हा दुनिया अंसारी शेख सैयद पठान हो, आरक अर्कवंशी बंजारा बहेलिया हो, ये ठप्पा मार के देते हैं।
हाँ।
तो वो लेके जब जाता है, नौकरी मांगता है, तो पहले सरकार पूछती है किस जाति के हो।
हम्म
तब उस समय तो नहीं कोई कहता कि जातिवाद नहीं हो, जातिवाद क्यों हो रहा है। जब तक तहसीलों में तहसीलदार ठप्पा मार के देगा तब तक जातिवाद
हम्म तब तक आप उस भेद को और गहरा बनाते रहेंगे, उससे पॉलिटिक्स करते रहेंगे और उसी उसी तरीके से आप फायदा उठाएंगे।
नहीं, जातिवाद होगा, जातिवाद होता रहेगा, जाति खत्म नहीं हो सकती। हम फायदा नहीं, सब उठा रहे हैं। भाजपा हरे दूध का धोइए का भाजपा जाति के नाम पर मंत्री, जाति के नाम पर संगठन, जाति के नाम पर टिकट, जाति के नाम पर सम्मान, जाति के नाम पर अपमान। स्टूल पर नहीं बैठाया केशव मौर्य को, किसी ब्राह्मण को बैठा दें, इस सरकार का खेल देखिए, बड़ा तमाशेदार इस भाजपा है। योगी जी मुख्यमंत्री बने, एक महीना के बाद हरशंकर तिवारी के यहाँ छापा पड़ गया, ब्रजेश मिश्रा के यहाँ छापा, चूंकि बाभन है ब्रजेश।
हम्म। अब आप ब्राह्मण वर्सेस राजपूत करा रहे हैं।
नहीं नहीं, हम नहीं कर रहे हैं, ये कर रहे हैं।
हाँ,
खुशी दुबे एक भी एनसीआर नहीं, वो जेल में, और पच्चीस हजार का इनामी योगी जी का बिरादर क्रिकेट के खेल में।
आपके ये सब बोलने से ब्राह्मण इधर आ जाएंगे?
हम, हम वोट की राजनीति नहीं करते, सही बात बोलते हैं, हम सही बात कह रहे हैं।
अच्छा,
ये जाति चिन्ह करके तो बुलडोजर चल रहा है।
तो जाति देखकर बुलडोजर चल, चलाया जाए, जाति की अगर ब्राह्मण है तो उस पर ना चलाए, अगर कोई बहुत बड़ा, अ, अ, माफिया भी है।
कहां चला? आप लखीमपुर में बुलडोजर चला, अगर वहीं कहीं अहिर गड़ेरी कुनबी कोयरी भर चमार मुसर धोबी खटीक पासी केवट बिंद मलाह जोला दुनिया अंसारी शेख सैयद पठान चौहान ठाकुर अर्कबंसी बंजारा बहेलिया होता ना, नहीं अगर वो होता तो बुलडोजर चल गया होता योगी जी का।
अरे रट लिए हैं आप बीस जाति और वो बता बता कर कब तक?
पांच दिन तक बुलडोजर तो छोड़ दीजिए, मुकदमा नहीं लिखा गया। वो तो हम तो ब-, धन्यवाद देते हैं सुप्रीम कोर्ट का संज्ञान में लिया कि मुकदमा लिख दिया गया और चार्जशीट आ गई, अजय मिश्रा टेनी का नाम निकाल दिया। ये तो पहले से किसान कह रहा था, सारे लोग कह रहे थे कि जब तक अजय मिश्रा टेनी मिनिस्टर रहेगा तब तक जांच सही नहीं होगी, जांच में गलती होगी।
हम्म।
नाम कैसे निकल गया? एसआईटी ने रिपोर्ट
अजय मिश्रा टेनी को तो एफआईआर में नामजद भी किया गया है। अब कुल अब, अब
किया गया तो फिर चार्जशीट में निकाल कैसे दिया गया? एसआईटी ने रिपोर्ट दिया कि जब प्री प्लानिंग योजना से हुआ है तो फिर नाम कैसे निकला? योगी जी ने निकलवाया, दूसरा कोई नहीं, योगी जी ने निकलवाया है नाम।
हम्म योगी जी ने नाम उनका निकल रहा है।
हाँ, योगी जी निकलवाए हैं।
अभी आप कह रहे थे वो ब्राह्मणों के खिलाफ है, अब आप कह रहे हैं कि ब्राह्मण को बचा रहे हैं, तो पहले तय तो कर लीजिए क्या कह रहे हैं आप।
देखिए, जो उनके जेब में है वो तो उनके, उनका वाला है, लेकिन हरशंकर तिवारी उनके जेब के नहीं है, तो वहां छापा पड़ेगा, वहां बुलडोजर जाएगा जो इनके जेबा।
हाँ, कुछ नहीं, आप ब्राह्मण वर्सेस ठाकुर, पिछड़ी जाति वर्सेस अगड़ी जाति, ये करके बीजेपी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर
<laughs> हम बीजेपी को, बीजेपी कहां है, उसको फायदा कहां मिल रहा है? एक इशू बता दीजिए पूरे।
वो तो साढ़े तीन सौ सीट का दावा कर रहे हैं राजभर जी।
नहीं सही, ये बात आपने अभी बड़ी मार्के की किया।
हाँ,
साढ़े तीन सौ वो कह रहे हैं कि देखो ऐ उत्तर प्रदेश के लोगों, तूने मेरी सरकार बना दो, साढ़े तीन सौ रुपया में सरसों का तेल बेचूंगा, साढ़े तीन सौ रुपया में हम पेट्रोल बेचेंगे, साढ़े तीन सौ रुपया में हम अरहर की दाल बेचेंगे, साढ़े तीन सौ रुपया में डीजल बेचवाऊंगा और साढ़े तीन हजार में गैस सिलेंडर दूंगा, तुम हमारी सरकार बना दो। ये चिल्ला रहे हैं, हाँ सब साढ़े कह रहे हैं, ये जनता जान रही है।
सब साढ़े तीन सौ का हिसाब लगा दिया आपने। अभी कैसे लीटर पेट्रोल मिल रहा है यहाँ पे?
पहले तो साठ था, जब से भाजपा आई तो सौ पार कर दिया।
हम्म,
वो तो कह रहे हैं कि हमने साठ था, हमने सौ पार किया है, इस बार सरकार बनाओ साढ़े तीन सौ कर दूंगा, और तुम खरीद के अपना चलाना बाइक गाड़ी चलाना।
तो आप महंगाई के मुद्दे पर कहाँ पॉलिटिक्स करते हैं? आप तो जात वाली पॉलिटिक्स करते हैं।
क्या हम क्या बोल रहे हैं?
आपको क्यों तमाम ब-, आज, आज अखिलेश यादव या को, कोई आपसे क्यों गठबंधन कर रहा है? क्योंकि उनकी नजर उस three four percent vote bank पर है, या फिर दस, अ, बीस फीसदी जो सौ में है, आप अपने आप को किंग मेकर समझ रहे हैं।
मैं किंग मेकर, आपके ध्यान जो सौ सीट पर है, हमारा ध्यान 403 सीट पर है। आप चलिए, आरा, कर्कबंसी, बंजारा, बहेलिया, खंगार पूर्वांचल में नहीं है। आप बढ़िए, चाहे लखनऊ से आगे बढ़िए, लखीमपुर श्री सीतापुर होते हुए आप मेरठ मेरठ तक चले जाइए, झांसी, उन्नाव, बांदा, चित्रकूट, महोबा, झांसी तक जाइए, उधर भी Omprakash Rajbhar दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पचास हजार की मीटिंग करता है।
ठीक है।
जब अकेले थे तब करते थे, अब तो अखिलेश जी आ गए भाई।
आखिरी सवाल, सबसे सख्त सवाल मैं आपसे पूछ रही हूं।
पूछिए।
देखिए, आप जाति जाति की बात कर रहे हैं, वो बार बार कहते हैं कि जाति भूल जाओ, हिंदुओं एक हो जाओ। अगर हिंदू एक हो जाते हैं, जो 80% बनाम 20% योगी जी कह रहे हैं, अगर ऐसा हो जाता है, बोरिया बिस्तर बांधने का टाइम आ जाता है आपके लिए, तो फिर बीजेपी के तरफ जाने का रास्ता खुला है।
पहले तो बीजेपी में जो हिंदू हिंदू चिल्ला रहे हैं, पहले वो बतावें कि हिंदू हैं कि नहीं, पहले वो बतावें कि हिंदू हैं कि नहीं। मुसलमान की जब तक बच्चे की मुसलमानी नहीं हो जाती है तब तक वो मुसलमान कहलाने का हकदार नहीं। सनातन धर्म है, हिंदू कोई धर्म नहीं है। सनातन धर्म में जब उपनयन संस्कार, जनेऊ संस्कार हो जाता है तब वो हिंदू कहलाने का हकदार है। पूछिएगा कि ये लोग, ये लोग हिंदू हैं, ये नकली हिंदू हैं सब जो बोलते हैं ना, ये पिछड़े दलित अल्पसंख्यक जो बोलते हैं नकली हिंदू हैं।
वो नकली हिंदू हो नहीं हो, मेरे सवाल का जवाब दीजिए। मैं कह रही हूं कि अगर हिंदू होकर सबने वोट किया और बीजेपी की तरफ गए तो क्या कीजिएगा?
कैसे करेगा? नहीं आप बताएं, नहीं कैसे जाएगा, कैसे जाएगा? आहिर जाएगा?
तब ये जो जाति का फ्रैक्चरिंग करने की कोशिश है उसका क्या होगा?
नहीं हम पूछ रहे हैं, आहिर नहीं, नहीं आहिर तो हिंदू है, नहीं आहिर हिंदू है ना, आहिर हिंदू है ना, अखिलेश के साथ है।
सब है।
राजभर हिंदू है, ओम प्रकाश के साथ है।
हम्म,
प्रजापति हिंदू है, प्रेमचंद प्रजापति के साथ है। पाल बघेल धनगर ये हिंदू है, ये बाबूराम पाल के साथ है।
मतलब अपनी जाति के आधार पर ही यूपी के लोग वोट देंगे, यही कह रहे हैं आप।
नहीं नहीं, जातीय के नाम पर तो टिकट मिलता कि तोहार कितना वोट है, वो जब ओकरे बाद
और हिंदू सोच के लोग वोट कर दे तब तहार का होई आपन के।
अरे हमार तो सही हो गल। हाँ हमार नहीं, हमरे गठबंधन का सही है। आप देखिएगा अखिलेश जी जो कहे हैं वो सही है, पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है।
हम्म,
भरम में ही भाजपा ही जी है थोड़ा सा।
चलिए 10 मार्च को मिलेंगे।
10 मार्च को बम बम बोलेगा उत्तर प्रदेश, अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बनेंगे, ये होगा 10 तारीख को।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.
और आप क्या बनेंगे उस सरकार में?
मंत्री
मा-, आप पहले से सेटिंग है, हैं? सेटिंग है ना मामले की पूरी?
नहीं ये तो समझौते नहीं, नहीं समझौते में हमने कहा है कि हाँ।
विभागों पर बात हो गई है क्या?
जितने मोर्चे के हमारे साथी हैं हाँ। सभी लोगों को मंत्रिमंडल में शामिल कर लीजिए। तो हम भी मोर्चे में हैं, तो हम भी
बड़े भोले हैं, खुले मन से आपने पत्ता भी खोल दिया है। ये मंत्री पद की पहले भी बात हो गई।
नहीं, सही बात तो हम नहीं, हम तो सच बोलते हैं, सच के सिवा कुछ नहीं बोलते।
बहुत धन्यवाद आपका ओपी Rajbhar जी, आजतक के इस मंच पर आने के लिए और पंचायत में हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you.
आप देखते रहिए aaj Tak.